महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 में MVA में सीट शेयरिंग को लेकर संजय राउत का बड़ा बयान सामने आया है। संजय राउत ने कहा कि हमारे बीच कोई मतभेद नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि शाम को सीट बंटवारे का ऐलान कर दिया जाएगा। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए एक सीट बंटवारे की घोषणा साफ कर दी जाएगी। इसके अलावा संजय राउत ने यह भी कहा कि देश चाहता है कि हम सेंचुरी मारें। MVA में खींचतान के बाद संजय राउत ने 100 सीटों पर अपना दावा भी ठोका है। इसके अलावा उनका बड़ा बयान सामने आया है। संजय राउत ने कहा कि हमारे बीच कोई मतभेद नहीं है। शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए सीट बंटवारे का ऐलान कर दिया जाएगा। ऐसी घोषणा आज शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दी जाएगी।
महाविकास आघाड़ी का सीट शेयरिंग का कोई फॉर्मूला नहीं है। महाविकास आघाड़ी की जो लिस्ट है वो इसलिए डेट होगी कि हम सत्ता बनाने जा रहे हैं, हम सत्ता पर कब्जा करने जा रहे हैं। बाकी लोग तो अपोजिशन में बैठने वाले हैं खिचड़ी पकाकर। हम सत्ता में बैठेंगे तो हमें बहुत सोच समझकर हमारा उम्मीदवारों का और चुनाव क्षेत्र का चयन करना पड़ रहा है। इसमें आज हमारी पूरी लिस्ट जारी हो जाएगी। काम कल रात को लगभग पूरा हो गया है और हमारे में कोई मतभेद नहीं है, कोई भेद नहीं है, कोई मनभेद नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक हो रहा है।
हमारे साथ मुंबई से हमारे संवाददाता अभिषेक पांडे इस वक्त और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। अभिषेक, ये बताइए क्या बात बनती हुई नजर आ रही है यहाँ पर साफ साफ?
देखिए, बात 99% सीटें तो करीब करीब डन हो चुकी हैं और 1% सीट ऐसी है जिस पर अब तक बात नहीं बन पाई है। यानी कुल 8 से 10 सीटें हैं जिस पर पेच फंसा हुआ है, जिसमें शिवसेना और कांग्रेस आमने सामने हैं। Sharad Pawar और उनकी पार्टी मध्यस्थता कर रही है ताकि बीच का रास्ता निकाला जा सके। कल देर शाम उम्मीद की जा रही थी कि सीट बंटवारे पर एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी, जो नहीं हो पाई। देर रात तक मीटिंग चलती रही, उसके बाद नतीजा नहीं हुआ, मीटिंग कैंसिल हो गई। आज भी मीटिंग होने वाली थी, लेकिन अचानक प्रियंका गांधी का जो इस तरीके से रोड शो था वायनाड में, वहां नामांकन भरने गई थी, इसके कारण कांग्रेस के कई नेता वहां चले गए थे और उसके कारण आज भी सीट बंटवारे पर कुछ रास्ता निकलता हुआ नहीं दिख रहा है। इसीलिए आज भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली थी वो कैंसिल हो गई है और अब उम्मीद ऐसी है कि आज भी सीट बंटवारे पर कोई रास्ता नहीं निकलेगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी भी तरीके की नहीं की जाएगी। और कल चूंकि इस तमाम सारे लोगों के नामांकन हैं, ऐसे में कल भी कल शाम तक अगर कुछ फैसला हुआ तो ही, क्योंकि कल सुबह आदित्य ठाकरे नामांकन भरने जा रहे हैं, वहीं जितेंद्र चव्हाण नामांकन भरने जा रहे हैं, मुख्यमंत्री का नामांकन है, अलग अलग जगहों पर अलग अलग नेताओं के नामांकन शुरू हो रहे हैं। तो ऐसे में कल भी उम्मीद कम है कि सीट बंटवारे पर आखिरी फैसला हो जाएगा, लेकिन आज की उम्मीद करीब करीब खत्म हो गई है कि आज किसी भी तरीके की सीट बंटवारे पर सहमति बनेगी और कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। खबर यह है कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस फिलहाल कैंसिल हो गई है और आज किसी भी तरीके की सहमति नहीं होने की वजह से फिलहाल इसको आगे ढकेल दिया गया है। अब कल नामांकन के बाद सेकेंड हाफ में उम्मीद है कि कुछ इस पर अगर बात बनती है तो देर शाम तक इस पर कुछ संयुक्त स्टेटमेंट जारी किया जा सकता है।